facebook reels से तो अर्निंग करना इजी है, लेकिन facebook reels पब्लिश करने के बाद अगर आपके पास नोटिफिकेशन आ जाता है अनेबल टू मोनेटाइज, तब आपके लिए दिक्कतें खड़े हो जाते हैं। और इससे छुटकारा कैसे मिल सकता है, इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है facebook म्यूजिक। अगर वो म्यूजिक, जो म्यूजिक आप अपने रील्स के अंदर यूज़ कर रहे हो, अगर वो कॉपीराइट फ्री नहीं है तब आपके लिए बहुत बड़े प्रॉब्लम खड़े कर सकते हैं। उसके लिए आपका प्रोफाइल, आपका पेज, आपका ग्रुप बैन भी हो सकते हैं। और इससे छुटकारा कैसे मिल सकता है, इसके लिए सबसे बड़ा जो मेडिसिन है वो facebook के पास ही है। अगर उसको आप ढंग से इस्तेमाल नहीं करोगे तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकते हैं। म्यूजिक यहाँ से इस्तेमाल करोगे तो 100% आप अपने कंटेंट से 100% अर्निंग कर पाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखो, आपके लिए कोई भी म्यूजिक आपको प्रॉब्लम देगा नहीं और कोई भी कॉपीराइट भी नहीं आएगा। दोस्तों मैं हूं सिद्धार्थ और आप लोग देख रहे हो Tech Wala। Facebook म्यूजिक के बारे में आज डिटेल्स में बात करने वाले हैं, तो शुरू से ही आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई लोग, आप लोग जब बहुत मेहनत करके रील्स बनाते हो, अगर उसके बाद आपका प्रोफाइल में नोटिफिकेशन आता है unable to monetize yellow dollar, तब बहुत खराब लगता है। आपके साथ होता है, मेरे साथ भी कभी कभार पहले होता था, अब नहीं होता है। और ये प्रॉब्लम बहुत सारा क्रिएटर के लिए कॉमन एक प्रॉब्लम है। और इससे छुटकारा पाने के लिए आपको सिंपली अपना facebook स्टूडियो को इस्तेमाल करना होगा। जो म्यूजिक आप लोग इस्तेमाल करते हो अपने रील्स के अंदर, वो म्यूजिक किसी बाहर थर्ड पार्टी ऐप से या बाहर से आपको लेना नहीं चाहिए। जो भी रील्स आप इस्तेमाल कर रहे हो उसको अगर facebook से ही लोगे तो आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होगा। शुरू से मैं एक ही बात कह रहा हूँ और, और अभी भी कह रहा हूँ, जो म्यूजिक या जो रील्स आप facebook के लिए इस्तेमाल कर रहे हो उस रील्स को या उस वीडियो को यूट्यूब के लिए इस्तेमाल मत करो। यूट्यूब का प्लेटफॉर्म अलग है, facebook का अलग है। जो मेटा के अंदर आता है, जैसे facebook, Instagram platform है, इसके अंदर मेटा का हर कोई म्यूजिक चल जाएगा। लेकिन जो म्यूजिक आप यूट्यूब में इस्तेमाल कर रहे हो उसको अगर facebook में इस्तेमाल करोगे या वाइस वर्सा, यानी कि जो facebook में इस्तेमाल कर रहे हो अगर वो यूट्यूब में इस्तेमाल करने जाओगे तब कॉपीराइट मिलेगा। तो दोनों को अलग अलग करके रखिए और बेहतर काम करने के लिए आपको ये करना ही होगा। दोस्तों प्रॉब्लम क्या होता है, जो म्यूजिक आप facebook में इस्तेमाल कर रहे हो अगर वो कॉपीराइट फ्री नहीं है तो वो रेवेन्यू आपको 20% शेयर करेगा। दोस्तों जो ब्रांडेड म्यूजिक आप अपने रील्स में यूज कर रहे हो, अगर उसके बाद आपके पास नोटिफिकेशन आता है अनेबल टू मोनेटाइज, इसका मतलब है वो facebook के साउंड कलेक्शन के अंदर नहीं है। अगर कोई भी ऐसा येलो डॉलर आ जाता है उसका मतलब है आपको 20% मिलेगा या कुछ भी नहीं मिलेगा। तो जो भी रील्स आप अपलोड कर रहे हो, चाहे facebook से डायरेक्टली आप म्यूजिक लो या एडिटिंग करते वक्त अपने ऐप्स में अटैच कर रहे हो, उसको facebook से ही लेना होगा। ये छोटी सी बात अपने दिमाग में घुसा लीजिए, जो भी म्यूजिक आपको facebook में इस्तेमाल करना है उसको facebook से ही लेना है, बाहर से नहीं। अगर बाहर से लोगे तो फंसोगे, अर्निंग नहीं होगा, अर्निंग जीरो होगा। दोस्तों ये सब म्यूजिक पाने के लिए, copyright free music पाने के लिए पहले आपको अपना मोबाइल का जो गूगल क्रोम ब्राउजर है उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद वहाँ पर आपको सिंपली टाइप करना है facebook creator studio. उसके बाद उसको टैप करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको अपने मोबाइल का जो राइट साइड है, राइट साइड टॉप कॉर्नर में आपको थ्री डॉट्स मिलेगा, वहाँ पर उसको आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको जो डेस्कटॉप साइट वाला ऑप्शन है उसको एनेबल कर देना है। जब एनेबल नहीं करोगे तो facebook creator studio का जो भी डेस्कटॉप वर्जन मोड का जो फंक्शंस है वो अवेलेबल नहीं होगा आपके लिए। तो उसके लिए उसके बाद आपको creator studio को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने creator studio सिंपली ओपन हो जाएगा। दोस्तों दिक्कतें क्या होता है ना, जो facebook का creator studio है, जब मोबाइल से या कंप्यूटर से आप ओपन करने जाते हो तब इसका जो मेटा दूसरा जो स्टूडियो है वो ओपन हो जाता है। तो मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा, इसका जो लिंक है ऊपर में जो लिखा हुआ है उसका लिंक एड्रेस में उसको आप कॉपी करके रख लीजिए, कभी भी आपके लिए ज़रूरत पड़ सकती है, आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों आपके लेफ्ट साइड में बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, जैसे ये फाइल मैनेजमेंट के अंदर उसको आपको टैप करना है। उसके बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस रहेगा, your assets, shared with you and sound collection. तो आपको साउंड कलेक्शन में क्लिक करना होगा। जितना भी जो म्यूजिक है जो मेटा के अंदर आता है वो यहाँ पर आपको शो करेगा, ठीक है। और यहाँ से कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक आप उठा सकते हो, अपने जो रील्स है या लॉन्गर वीडियो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हो। और इसका जो फंडा क्या है, यहाँ पर जो डाउनलोड करना है उसको डाउनलोड करना चाहते हो तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वहाँ पर, जैसे ये वाला ऑप्शन आपको डाउनलोड करने के लिए दिया गया है, ठीक है। और ये वाला है उसको प्ले करके आपको सुनने के लिए दिया गया है। और ये वाला जो है वो जो लाइसेंस कौन है, किसका है, किसका वो जो कंट्रीब्यूशन है वो आपको यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको एक काम करना होगा, सोच लीजिए आपको ये म्यूज़िक डाउनलोड करना है, इसको इस्तेमाल करना है, तो आई बटन में क्लिक कीजिए और देखिए यहाँ पर शो होगा जो इसका कॉपी एट्रीब्यूशन इंफॉर्मेशन, इसको आपको कॉपी कर लेना है। Song information, share this title, artist and link with friends और display this information in projects. Projects यानी कि जो आप वीडियो या रील्स आप बना रहे हो उसको प्रोजेक्ट कहा जाता है। You create with this song, remember to only use sound collection music on Facebook, Instagram और other technologies from Meta. Meta के अंदर जो जो आता है जैसे facebook, Instagram, ये दोनों में या और भी अगर इसका जो कलेक्शन है, टेस्टिंग ऐप्स है, उसके अंदर ही ये काम करेगा। अगर आप इसको यूट्यूब में इस्तेमाल करने जाओगे तो आपको कॉपीराइट मिलेगा। तो यूट्यूब के लिए अलग है और facebook के लिए अलग है। Instagram में यूज़ कर सकते हो या facebook के लिए भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन यूट्यूब में नहीं चलेगा। तो इसको लिंक को आपको कॉपी कर लेना है और जो वीडियो आप डाल रहे हो उसके डिस्क्रिप्शन में इसको आपको अटैच कर देना है। तो इससे क्या होगा, इसका भी शेयरिंग बढ़ेगा। और यहाँ से कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक तो आपको मिल जाएगा, लेकिन अगर आप कुछ कॉमेडी एक्शंस, कोई साउंड इफेक्ट्स चाहते हो, कोई कुछ भी आप बना रहे हो जिसका जो बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स होता है जो एक दो सेकंड के लिए होता है, वो भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। जैसे ट्रैक्स के बगल में एक ऑप्शन है साउंड्स इफेक्ट्स, इसको क्लिक करोगे तो यहाँ से बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स जो है जो कॉपीराइट फ्री है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। और इस कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स को अगर आप facebook के बाहर भी इस्तेमाल करना चाहते हो तो तब भी कर सकते हो, यूट्यूब और कहीं भी के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये छोटे-छोटे साउंड है और इसके लिए कभी भी कोई प्रॉब्लम खड़ा नहीं होता है। दोस्तों और भी कुछ लिखा हुआ है, इसको देख लीजिए, ways to use sound collection, कैसे आप इसको इस्तेमाल करोगे। इसके लिए जो यहाँ पर बोला गया है, discover new music and sounds, explore our exclusive sound collection music sound effect with frequent new releases from award winning artist. तो <clears throat> कभी कभार आपको यहाँ पर सर्च करना होगा, जो भी आप चाहते हो यहाँ से आप ये जो सर्च वाला जो टैब है यहाँ से सर्च, यहाँ से सर्च करके भी आप यहाँ से ले सकते हो। तो use free on apps from Meta, play stream, download rights, cleared audio and use it Facebook, Instagram and other Meta, create more engaging content. तो यहाँ से आप साउंड कलेक्शंस यानी कि जो ट्रैक्स है या साउंड इफेक्ट्स है इसको इस्तेमाल करके आप अपना कंटेंट को बेहतर कर सकते हो और कोई भी कॉपीराइट आएगा नहीं और आपके कंटेंट से आप हंड्रेड परसेंट अर्निंग कर पाओगे। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो को अच्छा लगा, आपके लिए एक परसेंट भी हेल्पफुल हुआ है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में।